हरियाणा के नूंह हिंसा को लेकर सरकार एक्शन मोड में। राजीव, हिंसा में रोहिंग्या मुसलमानों के आने के बाद नूंह के तावडू में बुलडोजर चला है उत्तर प्रदेश की तर्ज पर।
बुलडोजर एक्शन देखने को मिला है हरियाणा में और नूंह हिंसा के आरोपियों के घरों पर यह बुलडोजर चला है और ये रोहिंग्या बताया जा रहा है। रोहिंग्या आरोपियों की झुग्गियों पर यह बुलडोजर चला है। प्रशासन की टीम मौके पर मौजूद थी और जबरदस्त सुरक्षा व्यवस्था के बीच में बुलडोजर पहुंचा और उसने उन स्ट्रक्चर को तोड़ना शुरू कर दिया। इनको अवैध ढांचा बताया जा रहा है जो तोड़े गए हैं।
नूंह में हुई हिंसा के बाद एक्शन में सरकार जो है वो नजर आ रही है। नूंह के कई हिस्सों के अंदर इनलीगल तरीके से रह रहे रोहिंग्याओं पर सरकार का बुलडोजर जो है वो चला है। इस वक्त हम मौजूद हैं तावड़ू के अंदर, जो कि नूंह का इलाका है। आप देख सकते हैं कि एक बड़ी बस्ती जो है वो यहाँ पर लोग जहाँ पर रोहिंग्या बताए जा रहे हैं ये रहते थे, इस पर सरकार का बुलडोजर जो है वो चला है। कल कार्रवाई की गई है और उस पर सीधे तौर पर इन तमाम हिस्सों में रह रहे Rohingyas को यहाँ से खाली करने का आदेश जो है वो सरकार की तरफ से दिया गया है। आप देख सकते हैं कि तमाम यहाँ पर जो लोग रह रहे थे, अंदेशा ये है पुलिस को कि ये लोग जो नूंह के अंदर हिंसा हुई थी उसके अंदर इनकी काफ़ी बड़ी इन्वॉल्वमेंट रही है और लगातार पुलिस जो है वो छापेमारी कर कर के इन लोगों को जो है वो अरेस्ट भी कर रही है। हालांकि अब ये अगर कहा जाए तो ये पूरी बस्ती में करीब 30 से 35 के आसपास जो है वो पूरी बस्ती थी जो कि सरकारी ज़मीन पर बसे हुए थे। अब इनको यहाँ से हटाने की कवायद जो है वो की जा रही है। कल यहाँ पर बुलडोज़र की कार्रवाई की गई और उसके अलावा अगर आप तस्वीरें देखेंगे कि बड़ी संख्या में यहाँ पर जो इनलीगल Rohingyas हैं वो रह रहे थे। अब उनको यहाँ से हटाने का आदेश जो है वो प्रशासन की तरफ से दिया गया है ताकि इनको जल्द से जल्द यहाँ से हटाया जाए, क्योंकि नूंह में जो हिंसा हुई, आगजनी हुई है, पुलिस और प्रशासन को ये आशंका है थी कि इन तमाम हिस्सों में रह रहे जो लोग हैं, इनलीगल तरीके से जो लोग रह रहे हैं, उन्होंने इस तरीके की वारदातों को जो है वो अंजाम दिया। उसके बाद से अब एक्शन में जो है वो यहाँ पर नजर आ रहे हैं। इस पूरे बस्ती को जो है वो फिलहाल यहाँ से खाली कराया जा रहा है ताकि लोगों को यहाँ से हटाया जाए। और ये जो विकास प्राधिकरण की जो है वो ज़मीन थी जिसपे यहाँ पर ये लोग इनलीगल तरीके से रह रहे थे। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में इस पूरे हिस्से के अंदर ये लोग जो है वो रह रहे थे। इनको फिलहाल यहाँ से हटाने की कवायद जो है वो फिलहाल प्रशासन की तरफ से की गई है। कल बुलडोजर की कार्रवाई और उसके बाद एक्शन में सरकार जो है वो नजर आ रही है। आपको तस्वीरें और दिखाएंगे कि अपने कैमरा पर्सन राजा से कहूंगा कि ये तस्वीरें आपको दिखाए कि ये तस्वीरें हैं जहाँ पर ये लोग जो है वो इनलीगल तरीके से रह रहे थे। अभी भी आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में यहाँ पर जो बस्ती है वो बसी हुई है, जहाँ पर अभी भी काफ़ी सारे लोग हैं। अब इनको प्रशासन की तरफ से खाली करने का नोटिस जो है वो फिलहाल दिया गया है और यहाँ से ये लोग हटाए जा रहे हैं। और जिस तरीके से नूंह में जो हिंसाएं हुई हैं उसमें इन्वॉल्वमेंट जो है वो बताया जा रहा है और यही वजह है इसके बाद यहाँ पर कार्रवाई और एक एक्शन जो है वो फिलहाल नजर आ रहा है। कैमरा पर्सन राजा के साथ सुशांत मेहरा, तावड़ू, आज तक।